Akshay Kumar की आगामी फिल्म पृथ्वीराज का शीर्षक बदल दिया गया है। प्राप्त जानकारी के मुताबिक अब इसका नया नाम Samrat Prithviraj रख दिया गया है। बता दें कि Karni sena की एक जनहित याचिका के बाद ये कदम उठाया गया है। फिल्म के निर्माताओं वाईआरएफ ने Karni sena के अध्यक्ष को एक आधिकारिक पत्र लिखा है, जिसमें उन्हें इस बात की जानकारी दी है। Karni sena का प्रतिनिधित्व कर रहे अधिवक्ता राघवेंद्र मेहरोत्रा ने पृथ्वीराज के बेकर्स को कानूनी नोटिस भेजते हुए एक जनहित याचिका दायर की थी। इस याचिका में Karni sena ने फिल्म के नाम में बदलाव करने की मांग करते हुए कहा था कि राजपूत समुदाय फिल्म के शीर्षक की वजह से आहत है। इसके बाद कई बैठकें हुई और आखिरकार 27 मई को पृथ्वीराज निर्माताओं वाईआरएफ ने राजपूत समुदाय की भावना और मांग को ध्यान में रखते हुए फिल्म का नाम पृथ्वीराज से Samrat Prithviraj में बदलने पर सहमति व्यक्त की। Yash raj films ने Karni sena के अध्यक्ष को एक आधिकारिक पत्र में लिखते हुए इस बात का उल्लेख किया कि पृथ्वीराज का नाम अब सम्राट पृथ्वीराज में बदल दिया गया है। Yash raj films ने लिखा, प्रिय महोदय, हम Yash raj films private limited 1970 के दशक में अपनी स्थापना के बाद से अग्रणी प्रोडक्शन हाउस और वितरण कंपनियों में से एक रहे हैं और भारत के सबसे बड़े फिल्म स्टूडियो में से एक के रूप में विकसित हो रहे हैं। हम सभी दर्शकों के आनंद के लिए लगातार कंटेंट बनाने के लिए प्रतिबद्ध हैं। वाईआरएफ ने आगे लिखा, हम फिल्म के वर्तमान शीर्षक के संबंध में आपके शिकायत और आपके प्रयास की ईमानदारी से सराहना करते हैं और आपको विश्वास दिलाते हैं कि हमने किसी भी व्यक्ति की भावनाओं को आहत करने या अनादर करने के लिए ऐसा नहीं किया था। वास्तव में हम इस फिल्म के माध्यम से दिवंगत राजा और योद्धा पृथ्वीराज चौहान की बहादुरी, उपलब्धियां और हमारे देश के इतिहास में योगदान का जश्न मनाना चाहते हैं। Yash raj films ने आगे लिखा, उठाई गई शिकायत को शांतिपूर्ण और सौहार्दीय ढंग से हल करने के लिए हम फिल्म का शीर्षक सम्राट पृथ्वीराज में बदल रहे हैं। हम आपसी समझौते की अत्यधिक सराहना करते हैं। हम Karni sena और उसके सदस्यों को फिल्म से संबंधित हमारे अच्छे इरादों को समझने के लिए धन्यवाद देते हैं। इसी प्रकार की तमाम जानकारियों के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।